ठीक है, डोलाइन आपको बड़ा देखने को मिलेगा। कब बड़ा देखने को मिलेगा, जैसे यहाँ पे ये जो सिंक होल है ये जैसे गुफा धंस जाएगी तो इसका जो ये होल होगा और बड़ा हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, ये डोलाइन बन जाएगा, ठीक है। डोलाइन या कोलैप्स सिंक बोलते हैं और इसे ध्वस्त या निपात रंध्र बोला जाता है, ठीक है, हिंदी में। तो नेक्स्ट है यहाँ पे युवाला, युवाला या वैली सिंक। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या बना है, सिंक होल बना हुआ है, यहाँ पे क्या बना हुआ है, डोलाइन बना हुआ है, ठीक है। तो इसे हम यहाँ पे साइड पे देख लेते हैं, यहाँ पे नहीं तो डायग्राम खराब हो जाएगी अगर बीच में करने लग गए तो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या था, सिंक होल था, यहाँ पे क्या था, डोलाइन था, ठीक है। तो यहाँ पे चूना पत्थर की अधिकता के कारण पानी की वजह से यहाँ पे नीचे की ओर धंसता जाएगा, जिस वजह से यहाँ पे सिंक होल, यहाँ पे ये डोलाइन, जब ये दोनों मिल जाएंगे, जब ये दोनों मिल जाएंगे सिंक होल और डोलाइन, जब यहाँ पे ये दोनों मिल जाएंगे सिंक होल और डोलाइन, तो यहाँ पे ये बहुत बड़ा खड्डा हो जाएगा, ठीक है, बहुत बड़ा खड्डा हो जाएगा। तो यहाँ पे एक वैली, एक बहुत बड़ी घाटी की तरह देखने को मिलेगा। जब सिंक होल और डोलाइन जब यहाँ पे दोनों मिल जाएंगे तो ये खड्डा बहुत बड़ा हो जाएगा, एक वैली की तरह देखने को मिलेंगे। इसे ही क्या बोला जाता है, इसे युवाला बोला जाता है, ठीक है। इसे क्या बोला जाता है, युवाला, या आप इसे घाटी भी बोल सकते हैं, ठीक है। इतना बड़ा रंध्र हो गया, आप इसे घाटी भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो युवाला समझ में आया, मतलब कि यहाँ पे सिंक होल इससे आपको बड़ा देखने को मिलेगा, डोलाइन इससे भी बड़ा देखने को मिलेगा, युवाला देखने को मिलेगा, ठीक है। समझ में आया यहाँ पे इतना, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं लैपिस के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कि इतने यहाँ पे खड्डे बन रहे हैं, इतने खड्डे बन रहे हैं, इतने ट्रेंचेस, ठीक है। ट्रेंचेस यहाँ पे क्या बोला जाता है, ट्रेंचेस को ट्रेंच, गड्ढा, ठीक है, या आप इसे पिट भी बोल सकते हैं, ठीक है। नोट्स में मैंने सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे इंग्लिश में, साथ में हिंदी में भी लिखा हुआ है, तो नोट्स आप देख लेना, जैसे कंप्लीट हो जाएंगे वेबसाइट के ऊपर परचेज कर लेना। तो लैपिस, ठीक है, लैपिस के बारे में कर रहे हैं। अब यहाँ पे बहुत बड़े बड़े खड्डे बनते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पे जो लाइमस्टोन होता है, जो लाइमस्टोन चूना पत्थर होता है, ये पूरा ही खत्म हो जाता है। ये जो चूना पत्थर होता है ये पूरा ही खत्म हो जाता है। सो खत्म हो जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पे आ, क्या बनते हैं, यहाँ पे एक बहुत बड़ी बड़ी यहाँ पे ऐसे आकृतियाँ, ठीक है, पत्थरों की यहाँ पे आकृतियाँ यहाँ पे देखने को मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पे छोटा पत्थर हो जाएगा, बड़ा पत्थर हो जाएगा, तो इस प्रकार की यहाँ पे आकृतियाँ पत्थरों की देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो ये जो बड़े बड़े खड्डे थे इसकी वजह से लाइमस्टोन सारा खत्म हो गया, तो क्या बचेंगे, ओनली चट्टाने, चट्टाने बचेंगी, ठीक है। तो यही क्या होते हैं, लैपिस बोला जाता है। यहाँ पे ये जो रिजिस की तरह, रिज, ठीक है। रिज को क्या बोलते हैं, कंटक बोलते हैं। कंटक कैसे पड़ेगा, कंटक, ठीक है, कंटक, ठीक है। इसे हम रिजेस जो समुद्र के नीचे नहीं रिजेस बन जाते हैं, ठीक है, कंटक I think कंटक ही बोलते हैं। तो इस प्रकार की यहाँ पे इरेगुलर शेप में बन जाएंगी, ठीक है। तो चलिए अभी हम इतना यहाँ पे डायग्राम्स में देख लेते हैं, यहाँ पे बहुत अभी हमने कर लिया है, ठीक है। सिंक होल देख लेते हैं, सबसे पहले सिंक होल दिखा देते हैं। तो ये रहा सिंक होल, ठीक है, ये रहा सिंक होल। तो उसके बाद अभी हम यहाँ पे आपको दिखाते हैं सिंक होल के बाद हमने क्या पढ़ा था, डोलाइन पढ़ा था। डोलाइन ये रहा, डोलाइन भी देख लेते हैं, यहाँ पे गलत हो जाएगा, डोलाइन, ठीक है, डोलाइन यहाँ पे, तो ये डोलाइन देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अभी हम यहाँ पे सिंक होल को भी देख लेते हैं। सिंक होल कहाँ पे चला गया, ये रहा, ठीक है, ये रहा सिंक होल, ये रहा डोलाइन, ठीक है। तो इसके बाद अभी हमने और क्या पढ़ा था यहाँ पे, युवाला, युवाला, ठीक है, युवाला को भी देख लेते हैं, यहाँ पे ही होगा वो भी। हम्म, हम्म। युवाला यहाँ पे इसकी फ़ोटो नहीं है, चलिए उसके बाद हमने यहाँ पे लेविस के बारे में देखा था, लेविस के बारे में भी देख लेते हैं। अ, लेविस तो हमने लास्ट लैपिस, हम्म, ये रहा लैपिस, ठीक है। अभी हम जैसे कि बताया था यहाँ पे ये जो पत्थर होते हैं, ठीक है, तो ये क्या बन जाएंगे यहाँ पे लैपिस, ठीक है। इसे हम यहाँ पे डिलीट कर देते हैं, डिलीट कर दिया यहाँ पे, हम्म, ठीक है। तो ये क्या है यहाँ पे सिंक होल, ये क्या है यहाँ पे सिंक होल, ठीक है। जैसे और बड़े हो जाएंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएंगे, डोलाइन, दोनों को मिलाएंगे तो क्या बन जाएगा, युवाला बन जाएगा। उसके बाद हमने यहाँ पे पढ़ा था, क्या पढ़ा था यहाँ पे लैपिस के बारे में देखा था। जैसे यहाँ पे ये जो बड़े-बड़े खड्डे होते हैं लाइमस्टोन खत्म हो जाता है, लाइमस्टोन खत्म होने की वजह से यहाँ पे ये कले यहाँ पे ओनली पत्थर बन जाते हैं, ठीक है, बच जाते हैं। तो इसे ही यहाँ पे ये जो रिजेस होते हैं इन्हें क्या बोला जाता है, लैपिस बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक लैपिस तक समझ में आया। उसके बाद हम यहाँ पे देख लेते हैं अभी पोलजे के बारे में। पोलजे क्या होता है यहाँ पे, ठीक है, पोलजे के बारे में भी देख लेते हैं यहाँ पे।
पोलजे। तो यहाँ पे ये वाला ज़्यादा यहाँ पे इरोजन की वजह से यहाँ पे ये जो एरिया होगा जहाँ पे लाइमस्टोन चूना पत्थर की अधिकता होगी, ये नीचे की तरफ यहाँ पे गिरने वाला होगा, ठीक है। यहाँ पे इसकी जो स्लोप होगी वो नीचे की तरफ यहाँ पे धंसने लग जाएगी। जैसे यहाँ पे ये नीचे की ओर धंसने लग जाएगा, जैसे यहाँ पे ये नीचे की ओर यहाँ पे धंसने लग जाएगा, ठीक है, इसकी स्लोप डाउनवर्ड्स दिशा में हो जाएगी, तो इसे ही यहाँ पे क्या बोला जाता है, इसे यहाँ पे पोलजे बोला जाता है, ठीक है। जब यहाँ पे नीचे की ओर गिरने लग जाएगा यहाँ पे, तो इसे क्या बोला जाएगा, पोलजे बोला जाता है। जैसे यहाँ पे ये नीचे की ओर गिर जाता है, ठीक है, नीचे की ओर जैसे यहाँ पे ये गिर जाता है, तो यहाँ पे इसे क्या बोला जाएगा, टेरा रोसा बोला जाएगा, ठीक है, टेरा रोसा। अब इसमें यहाँ पे आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, इसमें यहाँ पे आपको लाइमस्टोन तो देखने को मिलेगा, लाइमस्टोन चूना पत्थर देखने को मिलेगा, डोलोमाइट भी देखने को मिलेगा, ठीक है, लाल लाल यहाँ पे छोटे छोटे रॉक डेब्रिस भी देखने को मिलेंगे, ठीक है, और यहाँ पे आपको मिट्टी भी देखने को मिलेगी, ठीक है, मतलब बहुत कुछ देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे ये वाली जो मिट्टी होती है बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, किसके लिए, यहाँ पे कॉफ़ी, कॉफ़ी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, ठीक है। यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया था तो इसलिए बताया। तो यहाँ पे समझ में आया क्या होते हैं यहाँ पे ये छोटी छोटी बातें याद रखना। सिंकहोल क्या होते हैं, डोलाइन क्या होता है, युवाला क्या होता है, लैपिस क्या होता है, पोलजे क्या होता है, यहाँ पे टेरारोसा क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों ने ये अभी बताना है यहाँ पे कौन कौन से प्रोसेस यहाँ पे इरोजन की वजह से होते हैं, कौन कौन से डिपोजिशन की वजह से होते हैं, ठीक है। अपना दिमाग खुद लगाना अगर यहाँ पे टॉपिक समझ में आया है तो। इरोजन की वजह से कौन कौन से यहाँ पे देखने को मिलेंगे, डिपोजिशन की वजह से कौन कौन से देखने को मिलेंगे। अपरदन बोला जाता है इसे, अपरदन, और इसे निक्षेपण, निक्षेपण बोला जाता है, ठीक है। तो ठीक है, तो इसी के साथ यहाँ पे अ, पोलजे, यहाँ पे एक पोलजे भी दिखाना था यहाँ पे, चलिए दिखा देते हैं आपको। हम्म, ये जो पोलजे आपको देखने को मिलेगा विश्व में सबसे बड़ा पोलजे देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो, अ, यूरोप में, यूरोप में यहाँ पे बाल्कन रीजन है, यूरोप में बाल्कन रीजन, ठीक है, बाल्कन, यूरोप में ये जो बाल्कन रीजन देखने को मिलेगा, यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे इसका नाम है लिवांस्को, लिवांस्को पोलजे, ठीक है। तो ये पोलजे आपको देखने को मिलेगा बाल्कन यूरोप में देखने को मिलेगा, बहुत बड़ा यहाँ पे पोलजे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये देख रहे हैं आप किस प्रकार से यहाँ पे नीचे की ओर यहाँ पे ये धस रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे पोलजे देखने को मिलेगा। जैसे ही नीचे की ओर धसता जाएगा यहाँ पे बाद में क्या बन जाएगा, टेरारोसा बन जाएगा। इसमें बहुत ज़्यादा लाइमस्टोन, डोलोमाइट, सॉइल, इन सभी की बहुत ज़्यादा अधिकता होगी यहाँ पे, ठीक है। रेड कलर की यहाँ पे जो रॉक डेब्रीज वगैरह मिट्टी देखने को मिलेगी, तो ये कॉफ़ी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, ठीक है। तो इसी के साथ ही यहाँ पे हमारा ये सेकंड पार्ट फिनिश होता है। I hope आपको समझ में आया होगा।